हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। कल ibps की वेबसाइट पर rrb Clerk Pre के एडमिट कार्ड की लिंक फिर से एक्टिव कर दी गई थी। अब सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग था कि जब rrb Clerk Pre का एग्ज़ाम हो चुका था तो एडमिट कार्ड की लिंक फिर से एक्टिव क्यों हो गई, क्योंकि ऐसा कहीं सुनने में भी नहीं आया कि किसी स्टेट में rrb Clerk का एग्ज़ाम नहीं हो पाया था या फिर किसी जगह कोई कारण की वजह से एग्ज़ाम नहीं हो पाया था तो उनका बाद में एग्ज़ाम होगा, ऐसा कोई नोटिस भी ibps की तरफ से हमें देखने को नहीं मिला था। अब कल से काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे हैं, किसी ने कहा कि टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से लिंक एक्टिव हो गई होगी, किसी ने कहा कि रिजल्ट की लिंक लगानी थी, एडमिट कार्ड की लिंक लगा दी। और मैंने भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स से कहा था कि जिन्होंने rrb Clerk Pre का एग्ज़ाम दिया था तो इस लिंक पर वो अपना एडमिट कार्ड ज़रूर चेक करें। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने एडमिट कार्ड चेक भी किया तो उनका इनवैलिड शो हो रहा था। अगर ये टेक्निकल प्रॉब्लम होती तो कुछ ही देर के बाद या कुछ ही घंटों के बाद ये वेबसाइट से लिंक हट जाती, लेकिन अभी भी आप चेक करोगे तो एडमिट कार्ड की लिंक वेबसाइट पर एक्टिव है। लेकिन आज एक स्टूडेंट का मैंने कमेंट पढ़ा और उस कमेंट में उन्होंने एक कारण दिया। अब इस कारण में कितनी सच्चाई है ये आप कमेंट में बताना। उन्होंने बताया कि अहमदाबाद के एक सेंटर पर दो लैब में टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से एग्ज़ाम नहीं हो पाया था, तो शायद उनका rrb Clerk Pre exam है। अभी कारण तो मुझे नहीं पता, अब इसमें कितनी सच्चाई है ये आप कमेंट में मेंशन करें, या कोई अदर कारण है तो भी आप कमेंट में ज़रूर बताएं। अब इसके रिगार्डिंग काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थोड़े से परेशान थे, तो परेशान होने वाली बात नहीं है, इसलिए परेशान नहीं होना है। आपका ibps Clerk Pre है, उस पर फोकस कीजिए। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।